हमारा चैप्टर है साउंड। ओके, तो sound, how will you define sound? Sound जो है, sound is a form of energy which enable us to hear, जो हमें सुनने में मदद करती है। अब क्या होता है, जो हम साउंड में पढ़ेंगे, जो अभी हमारा टॉपिक है कि साउंड जो है, साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है, ह्यूमन बीइंग्स में साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है, और फिर वो साउंड कैसे ट्रैवल करती है, और फिर हम उसे कैसे सुनते हैं, ये हमारा टॉपिक है। अब आपको क्या करना है, साउंड की तो मैंने डिफाइन दे दी, what is sound? Sound is a form of energy which enable us to hear. Okay, अब है how sound is produced. Question है how sound is produced. तो देखो साउंड जो है ना वो कैसे प्रोड्यूस होती है, जब पार्टिकल्स जो होते हैं ना उनमें वाइब्रेशन होती है। आपको पता है हमारे जो थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर है वो है सॉलिड, लिक्विड, गैस। वो तीनों किससे बने हैं? पार्टिकल्स हैं उनमें, और सॉलिड में पार्टिकल्स पास-पास होते हैं, लिक्विड में थोड़े से दूर होते हैं, गैसेस में बहुत ज़्यादा दूर होते हैं। तो यही पार्टिकल्स जब वाइब्रेट करते हैं ना, हिलते हैं, तो जाके साउंड प्रोड्यूस होती है। जैसे आप कहीं भी मारो, यूँ मारा, साउंड प्रोड्यूस हुई। तो ये साउंड कैसे प्रोड्यूस हुई कि जहाँ मैंने स्ट्राइक किया है वहाँ के पार्टिकल्स हिलने लगे, वाइब्रेट होने लगे, तो वहाँ पे साउंड प्रोड्यूस हुई। ओके, ये ज़्यादा अच्छे आंसर्स ना आपको ना वहाँ मिलेंगे नाइन्थ के बुक में, साफ लिखा है उसमें, इजी लैंग्वेज लिखी है और स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखी है। ओके, तो साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है? Sound is produced when the particles of the medium vibrate. Okay, तो अब आपका नेक्स्ट ये साउंड का हो गया, कैसे प्रोड्यूस होती है। अब साउंड कैसे ट्रैवल करती है हम ये पढ़ेंगे, प्रोपोगेशन ऑफ साउंड कहते हैं। ठीक है, देखो क्या होता है, जैसे एक पार्टिकल पे साउंड गई, उसके बाद हम उसे दूसरे पार्टिकल पे गई वो, फिर तीसरे। जैसे अगर पानी रखा है, पानी है, पूल है कोई वाटर का, वहाँ पे बीच में पत्थर है, तो आप एक पत्थर पे पाँव रखोगे, फिर आप दूसरे पत्थर पे रखोगे, ऐसे क्रॉस करोगे ना, ऐसे ही साउंड भी पहले एक पार्टिकल पे जाएगी, फिर दूसरे पे जाएगी, फिर तीसरे पे, तो ऐसे साउंड जो है वो प्रोपोगेट होती है। तो साउंड को प्रोपोगेशन के लिए क्या चाहिए? एक मीडियम चाहिए। अगर कोई मीडियम नहीं होगा, पार्टिकल्स नहीं होंगे, तो साउंड जो है वो ट्रैवल नहीं करेगी।
तो sounds need a medium to propagate. अब देखो, अब इसी से हम लगा सकते हैं कि सॉलिड में जो स्पीड होती है साउंड की वो सबसे ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि पार्टिकल्स पास पास होते हैं, वो जल्दी जल्दी ट्रैवल करती है। लिक्विड में यही स्पीड कम हो जाती है और सॉलिड में यही स्पीड सॉरी गैसेस में यही स्पीड साउंड की सबसे ज़्यादा कम होती है। तो सॉलिड में साउंड स्पीड की सबसे ज़्यादा होती है और लिक्विड में सबसे, सॉरी गैसेस में सबसे कम होती है। अब इसी में आपकी एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है कि write an activity to show that sounds need a medium to travel. Sound को एक मीडियम चाहिए ट्रैवल करने के लिए। तो आपने क्या किया, आपने एक जार लिया, उसमें आपने मोबाइल फ़ोन रख दिया, ओके। अब आप एक काम करो, जार को बजाओ या इलेक्ट्रिक बेल रख दी। तो अब आप क्या करोगे, आप बेल करो, मोबाइल करो, आपको साउंड सुनाई देगी। अब आप क्या करो, उस जार में ना आप वैक्यूम से कनेक्ट कर लो, उसे वैक्यूम क्लीनर कर दो और उससे सारी हवा निकाल दो जार की। जार में जो है वो वैक्यूम क्रिएट हो गया, ओके। अब जब जार में वैक्यूम क्रिएट हो गया, अब आप दोबारा से मोबाइल नंबर डायल करो, अब आपको साउंड सुनाई नहीं देगी। क्यों? क्योंकि जार जो है, जो आपने जार लिया उसके अंदर वैक्यूम है, यानी कोई भी पार्टिकल नहीं है जिसपे कि एयर ट्रैवल कर सके, तो इसलिए आपको साउंड सुनाई नहीं देगी। और यही कारण है कि हमें मून पे साउंड सुनाई नहीं देती। क्यों? क्योंकि मून में भी वैक्यूम है, there is no medium for sound to travel, तो इसलिए वैक्यूम में आपको साउंड नहीं सुनाई देती।